हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का। तो देखिए, आज है पहला नवरात्र का व्रत। तो आज बनाने वाली हूँ मैं आलू बड़ा, जो व्रत में खाया जाता है। तो उसके लिए देखिए, ये मैंने आठ आलू ले लिए हैं और ये काजू बादाम को हल्का दरदरा कूट लिया है, सेंधा नमक, काली मिर्च, हरी मिर्च और धनिया। तो सबसे पहले क्या करते हैं, हम आलूओं को फोड़ेंगे और आलूओं को ज़्यादा बारीक नहीं करना है, थोड़ा मोटा रहने देना है आलू को, ज़्यादा मोटा भी नहीं और ज़्यादा बारीक नहीं। देखिए इस तरह से हाथ से ही इसको फोड़ना है। मेसर से ज़्यादा बारीक हो जाते हैं, इसलिए मैंने इनको हाथ से फोड़ लिया है और रख दिए कढ़ाई गर्म होने के लिए। बहुत अच्छी रेसिपी है, व्रत में ज़रूर बनाएं। एक चम्मच देसी घी और थोड़ा सा जीरा छोड़ दिया मैंने, और जो बारीक कटी हुई हरी मिर्चें वो ऐड करने वाली हैं इसमें। अगर आप चाहें जीरा ना, जीरा ना खाते हो तो जीरा स्किप करें, जीरा ना डालें। और यहाँ पर कुटा हु, कुटे हुए जो बादाम और काजू थे वो ऐड कर दिए मैंने। और ध्यान रहे गैस को मीडियम ही रखना है, ताकि जो हमारे ड्राई फ्रूट्स हैं एकदम जलते हैं तो वो जले ना और हरी मिर्च भी अच्छे से फ्राई हो जाएं। तो धीरे धीरे इसको चलाना है, बढ़िया करके चलाते रहना ताकि ये लग ना जाए, मसाला हमारा जल ना जाए, ड्राई फ्रूट्स वगैरह। आप चाहें तो इसमें तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मैंने देसी घी का इस्तेमाल किया है। रिफाइंड ऑयल का इस्तेमाल करें और कोई तेल का इस्तेमाल ना करें। तो अच्छी तरह से हो चुके हैं फ्राई। तो इसमें ऐड कर रही हूँ मैं आलू, आलू ऐड कर दिए मैंने। उसके बाद काली मिर्च कूटी हुई थी वो इसमें ऐड कर रही हूँ मैं। मिर्च अपने हिसाब से डालें, आप जिस तरह से आप खाते हैं, कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। मैंने बिल्कुल जितने आलू हैं उसी के हिसाब से इसमें मिर्च डाली है। और यहाँ पर हरा धनिया, जिससे इसका टेस्ट भी अच्छा होता है और कलर भी अच्छा लगता है। और यहाँ पर देखिए सेंधा नमक डाल दिया मैंने, आप कम ज़्यादा कर सकते हैं स्वाद के अनुसार। अच्छे से इसको मिलाना है और गैस को मैंने मीडियम पर ही रखा है और ज़्यादा देर इसको फ्राई नहीं किया है, ताकि क्योंकि ये नमक पिघल कर और हमारे जो ये आलू हैं वो बेकार हो जाएंगे, पतले हो जाएंगे। तो हम उतार उतार लेंगे। गैस को मैंने बंद कर दिया है। तो जल्दी से इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। अच्छी तरह से मिला लिया मैंने ये। तो देखिए आलू इतने ठंडे होते हैं तो बनाते हैं हम बैटर, जो हमारे बड़े का बैटर है वो बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने कोटू का आटे का इस्तेमाल नहीं किया है, यहाँ पर मैंने सिंगाड़े के आटे का इस्तेमाल किया है। सिंगाड़े के आटे के जो बड़े हैं बहुत अच्छे से ल-, बहुत अच्छे लगते हैं। तो देखिए एक कटोरी आटा ले लिया मैंने, जो जितनी भी क्वांटिटी के हिसाब से बिल्कुल अच्छे ना बचेगा बैटर और बिल्कुल फिक्स बनेगा। तो यहाँ पर ये ऐड करते हैं इसमें। यहाँ पर मैंने धनिया ले लिया, बारीक धनिया बचा लिया था वो ऐड कर रही हूँ इसमें। और सेंधा नमक आधी चम्मच से भी कम, ज़्यादा नमक का इस्तेमाल नहीं करना, हल्का ही मसाले डालेंगे हम इसमें। और कुटी हुई थोड़ी सी काली मिर्च और पानी डाल के इसका अच्छे से बैटर बनाना है। और ध्यान रखें बैटर पतला ना होना चाहिए।
तो थोड़ा थोड़ा पानी का इस्तेमाल किया मैंने और अच्छी तरह से बनाते हैं इसका एक बैटर। तो देखिए इस तरह से इतना पतला होना चाहिए। तो बैटर बनकर रेडी हो चुका है हमारा। तो रखते हैं एक साइड को, इतने हम बनाते हैं अपना आलू वाला रायता। तो यहाँ पर एक छोटी कटोरी मैंने दही ले लिया है और कुछ आलू बचा दिए थे मैंने, तो वो मैं इसमें ऐड कर रही हूँ। आप अपनी क्वांटिटी के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने थोड़े आलू डाल दिए हैं। उसके बाद देखिए सेंधा नमक डाल दिया है मैंने इसमें और थोड़ी सी काली मिर्च कुटी हुई। और देखिए यहाँ पर दो से तीन हरी मिर्च जो बारीक काट ली है मैंने और थोड़ा सा इसमें हरा धनिया ऐड करने वाली हूँ मैं। तो बहुत ही अच्छा रायता लगता है आलू वाला। तो देखिए जिनको आलू थोड़े गर्मी करते हैं या नुकसान देते हैं तो वो दही में अच्छी तरह से इस तरह से खा सकते हैं। आप कोटू के आटे के और आलू के पराठे के साथ भी इसको दही को, रायते को खा सकते हैं। तो बन चुका है हमारा आलू का रायता। तो अच्छी तरह से मिला लिया है और जो हमारा आलू आलू थे वो भी ठंडे हो चुके हैं। तो एक साइज़ की बॉल बनाने वाली हूँ यहाँ पर, छोटी बड़ी आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो देखिए इस शेप की बिल्कुल जिस शेप के बड़े होते हैं उसी शेप के मैंने ये बना लिए हैं। और सारी बॉल्स एक सा, एक सी बनानी है, ज़्यादा छोटी बड़ी नहीं है, एक ही साइज़ की हैं। तो सारी बॉल रेडी हैं और यहाँ पर मैंने कढ़ाई रख दी है गर्म होने के लिए और मैंने छोड़ा है देसी घी। आप रिफाइंड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो इतने हमारा घी गर्म हो रहा है। तो देखिए एक एक बोल को डालेंगे हम और बैटर जो है हमारा इतना गाढ़ा होना चाहिए। तो इस इतने गाढ़े बैटर में बहुत ही अच्छे हमारे बड़े बनकर रेडी होंगे। देखिए घी गर्म हो चुका है। तो एक एक बड़े को लेंगे और इस तरह से डुबो के हम अच्छे से घी में डालेंगे। इसी तरह से सारे बड़े बना लेने हैं। तो देखिए चार चार बड़े मैं इसमें फ्राई करूँगी, ज़्यादा एक साथ नहीं डालने हैं और थोड़ा चेंज करते हैं इनकी साइड को और ज़्यादा नहीं जलाना है, नहीं तो कड़वे लगेंगे। तो बहुत अच्छे से कलर हो चुका है तो निकालते हैं। तो देखिए कितने अच्छे बड़े हमारे रेडी हो चुके हैं, कलर भी बहुत अच्छा हो चुका है इनका। तो अब देखिए सारे जो बड़े हैं इसी तरह से बना लूँगी। तो तैयार है हमारे बड़े आलू बड़ा और आलू के रायते की रेसिपी। अगर आपको हमारे वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और एक बार ज़रूर ट्राई करें बड़े की रेसिपी।